सल्मान खान एक ऐसा नाम जिसको आज बॉलिवुड का बच्चा बच्चा जानता है हर किसी को इंट्रस्ट है इनकी निजी लाइफ में जहांकने का इनके बारे में जानने का कि आखिर ये एक्टर ऐसा क्या करता है जो हमें नहीं बता तो दोस्तों आज मैं आपको कुछ ऐसे ही फैक्ट्स बताऊंगी जो कि सल्मान खान की निजी जिन्दगी से रिलेटिड है यानि कि उनके कुछ खास सीक्रेट्स दोस्तों सल्मान खान इनका रियल नेम नहीं है ये इनका रियल नेम है इनका रियल नेम है अब्दुल रशीर सलीम सल्मान खान दोस्तों बले ही सलमान खान बॉलिवूड इंडस्टी के बहुत बड़े सितारे हैं पर उनके लिए ये बात मशुहूर है कि वो सोशल मीडिया से थोड़ा अलग रहते हैं यहां तक कि उनकी अपनी अभी तक कोई इमेल आईडी नहीं है दोस्तों और दोस्तों सबसे बड़ी चीज़ यह है कि वो पसंद करते हैं लोगों से डारेक्टली बात करना या फिर फोन पे बात करना मतलब डारेक्ट इंट्रेक्शन सल्मान खान का दूसरा शौंक है साबुन से प्यार मतलब उनके बात्रूम में आप अलग अलग तरह के बहुत ही खुश्बूदार साबुनों को देखोगे उनको साबुन का नैच्चरल फ्लेवर बहुत ही पसंद है दोस्तो सल्मान खान अगर कभी अपनी बायोग्राफी लिखेंगे तो definitely उनकी बायोग्राफी में उनकी कारों का जिकर जरूर आएगा क्यूंकि वो कारों से बहुत ज्यादा प्यार करते हैं, उनको बहुत शौंक हैं महंगी और comfortable cars को खरीदने का सबसे फेवरेट कार्ज में उनकी आती है BMW, Mercedes-Benz and Land Cruiser कम ही लोग जानते हैं कि सल्मान खान स्विमिंग में चैंपियन है मतलब उनको बच्पन से ही स्विमिंग करने का बहुत ज्यादा शौंक है और वो अपने स्कूल टाइम में नेशनल लेवल के स्विमर भी रह चुके हैं दोस्तो ये हिडन फेक्ट है सल्मान खान के लिए कि वो एक बहुत अधान दोस्तो सल्मान खान को राइटिंग का भी शौंक है ये बहुत बड़ा फैक्ट है उनके बारे में कि वो राइटिंग भे करते हैं उनकी फिलम बागीदा रिबेल फोर लव उनी के द्वारा लिखी गई फिलम है और दोस्तों उन्होंने लिखी है सक्सेस्फुल फिलम वीर और चंद्रमुखी सल्मान खान खाने में कभी भी कॉंप्रमाइज नहीं करते हैं कहा जाता है कि एक बार लंडन में उन्होंने अपनी पूरी यूनिट के लिए लंडन ड्रीम्स फिलम की यूनिट के लिए बिर्यानी कुक खीती और सबने बड़े ही स्वात से खाई थी उनको सबसे ज्यादा चाइनीज फूड पसंद है और मुंबई में उनका फेवरेट रेस्टोरेंट है चाइना गार्डन दोस्तो सल्मान खान के इन फैक्ट्स में से सबसे शौकिंग फैक्ट ये है कि सल्मान खान एक बिमारी जिसका नाम ट्रिग्मिनल नियूरलजिया है मतलब ये स्यूसाइडल डिसीज है से इफैक्टिड है दोस्तो बले ही सल्मान खान ने फिल्मों में अपना नाम बहुत कमाया है पर उनकी शुरुवात फिल्मों से नहीं हुई थी उनकी शुरुवात हुई थी as a model बले ही सल्मान खान को सूरज बर जातिया की फिल्म में ने प्यार किया से फेम मिला पर उनकी पहली फिल्म 1988 में बीवी हो तो ऐसी थी और उस फिल्म में इन्होंने फारुक शेक के चोटे ब्रदर का रोल किया था दोस्तों ये थे सल्मान खान के सीक्रेट्स ऐसे कुछ सीक्रेट्स और भी बॉलिवुड एक्टर्स के हैं जिनको आप जानना जरूर चाहेंगे उसके लिए देखते रहे हंगरी स्पिरिट्स चैनल और सब्सक्राइब करना बिलकुल मत भूलिएगा